लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें क्या यह तुम्हारा अंते मिर्ना है गजानन नहीं इस अंसार में किफी भी विचार का अंते मिर्ना लेने का अधिकार आ शुतोष भगवान शीव के बाद सुरक्षित है हम तो केवल उन से निवेधन कर सकते हैं भगवान शीव से निवेधन करने से पहले हमें अपने निवेधन के शबी पैयलुओं पर विचार कर लेना चाहिए तो तुमने क्या सोचा मैंने जो सोचा है गजानन वह तुम नहीं तोच रहे मैं तोच रहा हूं कि मत्सरासोर को भगवान शेव का वर्दान मिलेगा तो वह और भी भैयानक हो जाएगा और यदि वर्दान नहीं मिलेगा तो आरादना और तपस्या की परामपरा सदा सदा के लिए समात हो जाएगी तब तो हमें किसी ऐसे प्रस्ताव पर विचार करना होगा जिससे वर्दान देने और ना देने के बीच का मांग निकल आए मैंने वह उपाय सोच लिया है अर्थां तुम हमसे अधिक चतुर निकले हम दोनों में कोई अंतर नहीं इसका रहसे तुम नहीं हमें समझाया था तुम मेरे मन की बात जान गए हो कि अन्य दो सुना देते हैं चलो चलो प्रणाम पिताश्री पिताश्री आपकी आज्या से हमने सभी पहलों पर विचार विमाश करके यह निर्ड्रे किया है कि मच्राशूर को कि मच्राशूर को वर्दान न दिया जाए साम सदाशे गौरी पुत्र और गजानन श्री गणेश की जैस भोले ना थे, गौरी पुत्र श्री गनेश और गजानन श्री गनेश ने हमारी प्राप्तना सुनकर हम पर महान कृपा की है, आप सब की जै हो, अब हमें आज्या दे भोले ना थे, तुम दोनों का प्रस्ताव हमें स्विकार है, हम मत्सरासुर को वर्दान देने नहीं जाएंगे, परंतो मत्सरासुर ने एक तपस्वी का कर्तव्य निभाया है, उसके साथ क्या किया जाए, इस पर तुम दोनों ने विचार किया है, अवर्श है पिता श्री, हमने, वो निर् तुम दोनों का निर्णय उचित है, क्योंकि मुझे तुम दोनों की चतुराई पर विश्वास था, इसलिए भगवान शियर ने मत्सरासुर का निर्णय करने का अधिकार तुम दोनों को दिया, बाता, यदि आपको हम दोनों की चतुराई और निर्णय ने प्रस्न न किया मेरा आशिरवात सदा तुम दोनों के साथ है मता गोरे पूतर अभय मुद्रा में उठे आशिरवात की प्रार्थना नहीं कर रहे हैं ये तो मोधकों के आशिरवात की बात कर रहे है माता मोदकों का आशीरवान मुझसे अधिक गजानन को चाहिए क्योंकि इन्होंने तो अब तक आपके हाथों से बने स्वादिश मोदकों का स्वाद भी नहीं जाना है मुझसे आपके स्वादिश मोदकों की प्रशन सा सुनकर ये उन्हें खाने को उच्षुख है मैंने तुम दोनों के लिए धीर सारे मोदत बनाये हैं मेरे साथ चलो मैं तुम दोनों को खिलाती हूँ तुम नमा शिवाइ लुझे पुर्छनामाखषी expect ओम नमा शिवाय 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 आमनाशवाय ओमनाशवाय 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 दाफ्टा गुरुशुक्रा शारियर अप्सेगर प्रकठो बहुक्वान शेव की आराधना से मुझे वर्दन नहीं मिल सकता आपने असत्य कहा था कि भगवान शिव देद्टों के अराध्य है शीगर प्रकठो देद्ट गुरु शुक्रचार मेरा मांग दर्शन करें क्या आप भी मेरी पुकार नहीं सुनना चाहते क्या आपने मुझे शीव राधना का परामश देकर मेरे साथ चल किया है क्या आप देद्टों की हितेशी नहीं है आपने मेरा समय क्यों व्यार्द किया देद्ट गुरु शीगर प्रकठो और मुझे उत्तर दए रकठो देद्ट गुरु रकठो अच्छण तुम बार-बार मुझे पकार कर मेरी शीव आराधना में बाधा क्यों डाल रहे हो आप मे अपनी मुर्खता पर अंकुष लगा मत्सरासुर देट्व जाती के सच्छे हित्चित तक देट्ट गुरु शुकर अचारे को देट्ट शात्र कहने की भूल मत करो भूल मैं नहीं आप कर रहे हैं शुक्राचारे शीव आराधना का परामश देकर आपने मेरा मुझ लेवा परिणाम तुम्हें भूगता पड़ेगा दुष्ट मत्सरासुर देट्व शुकर अचारे को परिणाम का भाई ना दिखा क्या तू अब अधिक समय तक जीवी तरहने का इच्छुक नहीं है रिट्ट्ट की काम ना आप कर रहे हैं देट्ट्गुरु असुर और देट्ट के सच्चे हित जितक हैि वियान अंधिकाल से दैट अचादी पर क्रिपा करते आये हैं तो उन्हें मुझ पर क्रिपा क्यों नहीं की हो सकता है तुमने सच्चे मंसे शिवारादना ना की हो है घञत्त गुरू तो मैंने पूरे समर्पन के साथ शिवारादना की है परन्त हमारी वद्धध भे उसी क समान ठामित रहती है कि नेद्य कुरुशक्र अचार्य और किसी को भी शिव भक्ति का परमर्श दे कर ब्रामित नहीं करते हैं है यदि तुम ने सच्चे मंद से भगवान शिव की आनादन की होती ह Recogn 어떤 उपकर करते हैं मेरे कुछ समझ नहीं आ रहा देते गुरुप यदि आपने मेरे साथ छल नहीं किया और देत्तों के आराद्य भगवान शिव हैं तो मुझ पर क्रिपा क्यों नहीं कि उन्होंने आप शीख रही मेरा मार दर्शन कीजिए देते गुरुप मत्सर असुर तुम्हें एक सब्दा के लिए सच्चे मंद से भगवान शिव की आरादना करें यदि आरादना करके वर्दान की सफलता ना मिली तो तो मैं तुम्हें अपने साथ कैलाश ले जाऊंगा आप धन नहीं देत्तों गुरुप इस मत्सर असुर ने विर्थियाप पर संधे किया मुझे मुझे क्षामा कर दें देत्ते गुरुप मैं एक सब्दा तक स्वैम को शिव वक्ति में लीन कर दूंगा तुम्हारा कल्यान हो आशितोष बगवान शिव तुम्हारी अरादना सफल करें ओम नमस्षिवाइए अर्णIlौण बाल ज jornal के है तुम्हार दुम्हार नमस्षिवाइएएएएँ vem मैं लुम्हार कि यो हाथ पर हाथ भरे बैठे रहने से कुछ भी प्राप्त नहीं होगा इसकी दोशी आप है दहते माता आपने अपने हट के कारण अमारी शिव आराधना भंग करवा दी अनेक वर्षों तक शिव आराधना करने के पश्चाद भी तुम्हें क्या प्राप्त हुआ है मैंने तुम्हारी शिव आराधना भंग करके उचित ही किया है कि आपको युचित काम करवा सकती है इस पर मुझे संदेह दैत माता आप जो भी कारी करती है वो अनुचित ही होता है अपनी मर्याधा को लांगने का दुसाहस ना करका प्लाक्ष दैत माता दिती का अनुचित कारे भी उचित ही होता है ब्रह्मा राधना का परावश देते सम मैं आपने उसे उचित बताया था परकु हमारी ब्रह्माराधना अस्पल वोड़े जिस शिव भक्ति से हमारे जीवन की डोर बनी थी वो भी आपके अनुचित विचारों के कारण तूड़ी अब शिव कोप से हमारी रक्षा कोई नहीं कर पाए अब हम निश्जित मारे जाए तुम जैसे कायरों का मर जाना ही उचित है तुम देत्य जाती पर कलंग हो असुरों के नाम पर काला धप्पा हो मैंने आज तक तुम्हारे जैसे कायर और डर्पोक असुर नहीं देखे तुम्हारे भीतर तुम्हारे महानपिता का एक भी गुण नहीं है इसके भी दोश्य आपके प्रिये पितामः ब्रह्माजी हैं जिन्होंने हमें इतना व्यर्थ वर्दान दिया वर्दान दिया नहीं जाता मांगा जाता है जब तुमने व्यार्तवर्दान मांगा है तो तुम्हें व्यार्तवर्दान ही मिलेगा जब तुम बभूल बोगे तो तुम्हें आम कहा से मिलेंगे हमने बवूल नहीं बोई देते माता हमारे मार्ग में बवूल के काटे तो दुष्ट देवताओं ने आपके प्रिये ब्रह्माजी से साठ गाट करके पिछा दिया अब हम विवश्च हैं तुम तो तब भी विवश्च थे जह सिन्धु ने तुम्हें पराजित पिया था था थे को ब्रह्माजी ने तुम्हे अतुल्य दयत्यसक्ती का वर्धान भी दिया था कि शिव आराधना के चक्कर में भसकार कि तुम दोनों ने आज तक अपनी भयानक विद्वन्सक और वर्दानी द्यत्य शक्ति का प्रयोग नहीं किया मेरी आज्या मानो और अपनी भयानक द्यत्य शक्ति का प्रयोग करके कि मुझे इस बंदी ग्रह cay से बाहर निकालो यह बंदीग्रह नहीं यह देते माता वर्दानी भया कमलाक्ष का रज़त पुरह तुम्हें यहाँ संसार का हर सुक्ष प्राप्थ हो सकता है मैं थो संसार को देखे भी नहीं मेरी ये कामना कभी पूरी नहीं हो सकती आप भीरू और कायर कहके बार-बार हमारा अपमान कर रही है दैथ माता तुम दोनों अपमान और प्रताड़न के ही होंगे हो तुमने आज तक अपने पराक्रम को सिर्ध और वर्दान को प्रमानित करने वाला कोई भी कारे नहीं किया अवसर आने पर हम अपने पराक्रम से संसार को अपने जर्णों में जुका देंगे वो अफसर विधाता ने तुम्हारी कुंडली में लिखा ही नहीं तुम कायर थे कायर हो और कायर ही रहोगे तुम्हारे भीतर, तुम्हारे महान पिता के नहीं तुम्हारी स्वार की मा के गुण भरे हैं वो भी तुम्हें इस बंदी ग्रह में छोड़कर स्वार्ग का सुख भोगने चली गई उसकी विद्वोश्री आप हैं आपके साथ रहना स्वयम संकटों को आमंत्रित करना है मात असर मड़ देते हो यदि तुमने अपनी वर्दानी शक्ति का प्रयोग करके मुझे इस बंदी ग्रह से बाहर निकाला तो मैं तुम दोनों को कि अध्यूद्ध तारक मुत्र शीकार कर लोंगी कि देते माता आपकी संथुष्टी के लिए हम अपनी देते शक्ति से इस राजतबूर के दीवारों को दोलकर बाहर निकल जाएंगे चलो भाईया देद वाओ झाल पो कर दो रोजवे तो कि अपकता है वुदू बाहर गणिस आया नम्हा ओम परमदेवा है नम्हा ओम विश्वबरदा यल्हा ओम बहले शाय नम्हा ओम परमदेवा है नमहा ओव शव बरदाया नमहा पुत्र व्योग ने तुम्हें बावला कर दिया है देवी अधिती, भी रज रखो, महतकट को जितने दिनों तक हमारे साथ रहना था, वे रहे, हमें परमद्यो श्री महागणेश के निरण को स्विकार कर लेना चाहिए देवी, इसी में हम सब की भलाई है, नहीं स्वामी, मैं महतकट के व्योग का निर्डे स्विकार नहीं कर सकती, नहीं जाने, मेरी अराध्य परमद्य श्री महागणेश, मेरे साथ आख मिचली का खेल क्यों खेल रहे हैं, आख मिचली का खेल, हाँ स्वामी, उनके बाल अवतार हमें अपनी जलक दिखा दिखा कर चले जाते हैं, और मैं रोती रह जाती हूँ, यदि आप मेरी एक बात माने, तो मैं आपसे प्रात्ना करना चाहती हूँ, अवश्य देवी, स्वामी, आप मुझे महता पारवती के पास कैलाश ले चले, उनके चल्डों में बैटकर, मैं गौरी पुत्र श्री गणेश की न ऐसा करना हुचित नहीं है देवे दिती, भगवान च्षित और माता पारवती ज्याग्या पाई भीना, मैं कैलाश चलने के स्विकरती नहीं दे सकता प्रणाम पिताश्री, प्रणाम आताश्री, आप दोनों को कैलाश जाने की आवशक्ता नहीं है, मैं गौरी पुत्र का बदला रूपू, आज से मैं द्रिश्य और अद्रिश्य रूप में, तदा यहां निवास करता रहूँगा क्या हाँ